नई मुंबई इलाके में उस वक्त कशीदगी फैल गई जब एक बकरे पर राम का नाम लिखा पाया गया इस कुर्बानी के बकरे पर जब राम का नाम बजरंग दल और विश्व हिंदू परिशद ने देखा तो उन्होंने वावेला खड़ा किया लेकिन बता दे आपको कि इ बाजाबता तौर पर इसलिए पकडदखड़ की जाती है क्योंके वो जो है बकरे कुरबाणी के लिए लाए जाते है जिस तरीके से बता दे आपको कि नई मुंबई के CBD बेलापूर में बाजाबता तौर पर कई सोसाइटी ऐसी है जहां कुरबाणी नहीं की जाती और गु निशान दही के लिए निशान जद करके उसी मटन शॉप में रखे जाते थे क्यूंकि सोसाइटी में बकरे की आमद ममनुआ है ऐसे में अपने नाम की पैचान को लिख कर बकरे पर यहां पर रखा जाता था और इसे चारा खिलाया जाता था इसी तरह से महमद रियाज मेडकर ने बाजाबता तोर पर बकरे की खरीदारी की थी और खरीदारी के बाद जो है उसने बकरे को वही मेट शॉप में रखा था और मेट शॉप में रखने के बाद बजरंग दल और विश्व हिंदू परिशत को ये खबर हुई क्योंकि बकरा जो है चराने के लिए बाहर निकाला गया था और बकरे को जब उन लोगों ने देखा कि इस पर राम लिखा है तो उन्होंने वाविला खड़ा किया मजभी जजबात मजरू का हवारा दिया तो पुलिस ने कारवाई करते हुए टू नाइंटी फाई टू के तहट मामला थे वेपारी उसके खिलाव कारवाई की गई बता दे आपको के पुलिस से हमें ये इतला मिली है वहां के सीनियर पुलिस इनिस्पक्टर गिर्दर गोरे से जब हमने बात की तो गिर्दर गोरे ने ये वज़ाथ की कि ये मामला जो है किसी की मजभी जजबात मजरू करने का नहीं है बता दे आपको कि जिस तरीके से जो है विश्व हिंदू परिशद और बजरंग दलने मामलग जो है गुमराकुन अंदाज में पेश किया जबके जो बकरों का कसाई था उसे ये मालूमी नहीं कि बकरे के सीने पर या बकरे के बकरे की जो चमड़ी है उस पर जो है राम का नाम लिखा है जिस तरीके से बकरा लिया जाता है और बकरा जो है किसी मटन शौप में रखा जाता है तो उसमें जो है निशानी लगाई जाती है या फिर अपना नाम का कुछ हर्फ जो है वो लिखा जाता है तो इसी तरह से महमद रियास मेड करने जो है अपना नाम रियास था एक ये जो बकरा जिसने ख़रीदा था मुहम्मद आमिर मेड कर था ये तो इसने जो है अपना नाम जो है बकरे पर गोंदा था लेकिन बकरे पर जो नाम गोंदा था तो इसने जो है आरेम गोंदा था लेकिन एक बकरा और भी ऐसा था जिस पर आरेम का नाम था तो ऐसे में जो है दोनों बक्रे यक्सा ना हो और दोनों बक्रे जो है एक दूसरे के एक दूसरे से मेल ना खाए इसलिए जो है उसके बाद जो है एक पीट पर जो है बक्रे के उस पर आर आरेम के बाद जो है एक पर आरेम लिखा गया यानि रियाज आमिर मेट कर तो ऐसे में ज जो है राम का नाम बकरे पर लिखा गया है और इसे जो है कुर्बानी इसकी कुर्बानी दी जाएगी ये बात सरसर जो है जूटी थी और इसके बाद जो है इलाके में कशीद्गी फैलने की कोशिश हो गई थी और फिर जो है पुलिस ने मामले को समाला और पुलिस ने मामले हुए शिकायत ले ली और तफ्तीश की लेकिन तफ्तीश में ये मामला सामने आया कि महमद शफी जो है वो अनपड़ है उसे जो है इंगलिश हिंदी या कोई भी जबान नहीं आती है और उसने जो है लाइल्मी में ऐसा किया है और जो है एक पीट पर जो वक्रे की पीट पर जिस पर राम लिखा है तो दूसरी तरफ जो है आरेम लिखा हुआ है बता दे आपको कि जिस तरीके से विश्व हिंदु परिशत बजरंग डल इदूल अजा के दोरान जो है पुर्बानी के मामले में बाजापता तोर पर नजबों नजब खराब करने की खोशिश करती है वही मामला नई मुंबई में हुआ और पुलिस ने इसे समाल लिया जिस तरीके से पुलिस ने पुरी कारवाई की है इससे ये साबित होता है कि पुलिस ने जो है बजरंग दल के वावले के बाद जो है केस दर्ज किया लेकिन पुलिस के आला अफसरान का ये कहना है कि अगर किसी के मुतालिक कोई शिकायत मिलती है तो उन्हें कारवाई करना पड़ता है ये बात आगे कोट तै करेगा कि उसने जो है राम का नाम कजद नहीं लिखा है जिस तरीके से आप कुर्बानी की बात करें तो कुर्बानी के मामला ऐसा है कि किसी के मजभी जजबात को ठेस पहुंचा कर कुर्बानी नहीं की जा सकती ये जायज नहीं है इसलाम भी जो है किसी के मजभी जजबात को मजरू करने की तलकीन नहीं करता है न कायम है, मुंबई से लेकर नई मुंबई और महराष्टा में stiff another कायम है, लेकिन ऐसे में इस तरह की हरकत्स से नोक्सेःमन का खत्रह है ऐसे सरपसन अनासिर पर नजर रखने की भी जरूर्वत है और और जो इस तरह के लाइलमी में काम करते हैं इस पर भी जो है नजर रखने की जरूरत है क्योंकि महाराष्टा का law and order इंत्याई जरूरी है जहां के इंसाफ की कास रिपोर्ट